Friends welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो मैं काजल अपने इस कुकिंग चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो आज मैं लेके आई हूँ ये सांभर की रेसिपी जो कि इडली और डोसा के साथ बहुत ही प्यार से खाते हैं लोग। तो चलिए आज का मैं टेस्टी और स्पाइसी सा ये सांभर बहुत ही आसान और एकदम बहुत ही सिंपल सा तरीका में बना के आपको दिखाती हूँ। तो चलिए आज की इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके। तो चलते हैं रेसिपी की ओर। तो सांभर बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ बड़े बड़े टुकड़ों में कद्दू को कट कर लेना। ये है चने की दाल जिसको मैं आधा घंटा पहले पानी में फूलने के लिए छोड़ दिए थे। तो अब हमारा ये चलिए हमारा लगभग ये 25 से 30 परसेंट ये हमारा आधा फूल चुका है पानी में। तो सबसे पहले मैं यहाँ मैं कुकर ले रही हूँ, उसमें जो बड़े टुकड़ों में कद्दू को कट किए हैं अच्छे से छील के काट के, तो उसको हम ऐड कर देते हैं। और उसके बाद ये चने की दाल है। तो यहाँ मेरा चने की दाल ढाई सौ ग्राम है और आधा के जी कद्दू है। कद्दू की मात्रा यहाँ थोड़ा सा अधिक रहिए, अधिक रखिए क्योंकि वो गल जाती है फिर मतलब सांभर में जाके। तो चलिए इन सबको अच्छे से मिला के इसमें डालते हैं नमक एक एक चम्मच स्वाद के अनुसार डालिए। उसके बाद हल्दी पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच तेल, ताकि ये हमारा जब हम इसको प्रेशर लगने के लिए जब हम गैस पे छोड़े तो ये चने की दाल है बहुत ही सख्त होती है। तो कम से कम इसको 10 से 15 सीटी मैं यहाँ लगाऊँगी तो हमारी जाके एकदम परफेक्ट होगी। उसके बाद इमली का पानी, तो उसको पानी में हम फूलने के लिए छोड़ देते हैं। और ये है वो मटेरियल जो हम सांभर बनाने में यूज करेंगे। तो चलिए चलते हैं यहाँ गैस की ओर। तो यहाँ तेल मैं गरम कर चुकी थी चार बड़े चम्मच से डाल के। उसके बाद यहाँ डाले हैं साबुत जीरा, तेज पत्ता और लाल मिर्च साबुत खड़े वाले। इन सबको जब गरम कर ले तो अच्छे से चला के और इसमें ऐड करेंगे हम बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ प्याज को एकदम बारीक कट करना है क्योंकि ये जब हमारे सब्जी में मेल्ट होंगे तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं सांभर में। और बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करने से क्या होता है कि फिर वो खड़े दिखने लगते हैं तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ देखिए एकदम बारीक कट कीजिएगा प्याज, बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसको अच्छे से फ्राई करते हैं एक मिनट के लिए। उसके बाद यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो यहाँ मैं बता दूँ कि आपको जो भी सब्जी फ्लेवर पसंद है आप बहुत ज़्यादा भी इसमें ऐड करते हैं, कर सकते हैं। सीजनली जितने भी सब्जी मिल रहे हैं, नहीं अगर कुछ है भी तो आप कम सामान से भी सांभर बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हो, वो भी एकदम मार्केट वाली।
तो यहाँ देखिए, यहाँ एक मिनट करीब हो चुका था फ्राई करते हुए तो उसके बाद मैं यहाँ ऐड कर दी नमक, क्योंकि नमक डालने से ये मैं पिछले वाले वीडियो में ट्रिक बताई थी, अगर आप जब भी प्याज फ्राई कर रहे हो, अगर उसमें नमक ऐड कर दीजिए तो प्याज हमारा बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है और जैसा शेप में रहता है एकदम वही शेप में रह जाता है। तो ये ट्रिक बहुत ही ऑप्शनल है, इसको याद रखिएगा। तो उसके बाद से यहाँ मैं हरे मिर्च को बाद में ऐड की की थी, क्योंकि इसका जो क्रंच है ना, इसका लुक देखने में बहुत अच्छा आता है, वो ख़त्म नहीं होता है। उसके बाद से यहाँ एक मिनट लगभग मेरा पूरा फ्राई करते हुए हो गया तो उसके बाद मैं यहाँ ऐड की थी टमाटर तो टमाटर भी बारीक कट किया, उसको भी चलाते हुए एक सेकेंड हो गया। तो देखिए अच्छे से मेल्ट हो गए थे तो यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ कद्दूकस किया हुआ अदरक। इससे जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आता है और ये सांभर में एकदम जाके घुल जाते हैं। अब सबको अच्छे से चला लेते हैं, अच्छे से ऐसे प्रेस कर करके, ताकि जो हमारे टमाटर थोड़े बहुत खड़े बच जाते हैं ना, वो गल जाते हैं तो आराम से वो टूट जाते हैं मिलाने से। इसके बाद ऐड कर रही हूँ ये कश्मीरी लाल मिर्च, तो ये तीखा नहीं होता है फ्रेंड्स, ये तो कलर के लिए होता है, तो ये ऑप्शनल है डालना, क्योंकि मतलब लुक भी अच्छा आना चाहिए सांभर का। तो ये देखिए कितना आसानी से अच्छा से एकदम सब्जी हमारा फ्राई हो चुका है यहाँ पे। तो इसमें अब मैं ऐड करने वाली हूँ पानी। तो पानी यहाँ मैं आधा कप ऐड करें ताकि इन सबको अच्छे से ऐसे चला के और एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं ढक के, ताकि जो हमारा मसाला है अच्छे से एकदम फ्राई हो जाए। तो देखिए इसको मैं अच्छे से ऐसे चला के एक मिनट के लिए ढक देते हैं। बहुत ही अच्छी से एकदम सब्जी हमारी सारी एकदम मेल्ट हो गई। आप देखें मतलब मेरा यहाँ सब्जी पकाते ही अच्छे से मेल्ट हो गया। तो देखिए एक मिनट के बाद का मैं ये दिखा रही हूँ कितना अच्छा सब्जी का कलर आया, हर सब्जी हमारे एकदम मेल्ट हो गया परफेक्टली। यहाँ हमारा सब्जी पक चुका है। तो इसमें मैं ऐड करूँगी सांभर मसाला। तो सांभर मसाला आपको इसी स्टेप पे ऐड करना जब हमारा सब्जी पूरे तरह से एकदम परफेक्ट पक जाए। तो यहाँ सांभर मैं यूज कर रही हूँ, तो सांभर में अच्छे से यूज कीजिएगा जितना मटेरियल हो, तो सांभर की मात्रा ज़्यादा यूज करना है। उसके बाद से यहाँ डालते हैं एक कप पानी। तो पानी यहाँ देख के डालना है, जितना मटेरियल है उसके अनुसार आपको जैसी थिकनेस पसंद हो। तो यहाँ पहले थोड़ी-थोड़ी डालना है मसाला में, डायरेक्ट ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए। तो इसको मैं एक कप डाली हूँ, डाल के उसको अच्छे से चलाते हुए मिला के, तो देखिए एकदम हमारा ये रेडी हो चुका है। तब चलते हैं अगला स्टेप पे। तो यहाँ देखिए हमारा जो सांभर, सॉरी, जो मैं दाल और कद्दू डाल के रखे थे गैस पे, वो कम से कम ये मैं यहाँ इसको 15 सीटी लगाए हैं। तो ये देखिए कितना परफेक्टली हमारा दाल एकदम पक चुका है और जो कद्दू है वो एकदम खड़े-खड़े दिख रहे हैं। यही होती है परफेक्ट सांभर बनाने की निशानी निशानी सॉरी। तो इसमें अब सबको हम मसाले में मिला देते हैं, जो हमारा मसाला भी फ्राई था। ये हमारी बहुत अभी ठीक है, इसमें मैं पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करूँगी।
अपने इच्छा के अनुसार ऐड कीजिएगा इसमें पानी। तो यहाँ इसको देखिए बड़े से बर्तन में सारे सांभर को मिला लेते हैं। उसके बाद से ये है इमली, जो कि हम इमली फूलने के लिए रखे तो उसको अच्छे से धो के दो पानी से और वो छन्नी के सहायता से छान लीजिए उसका पानी, क्योंकि उसमें गंदगी बहुत रहती है। तो फ्रेश आपको इमली का पानी मिल जाएगा। उसके बाद से लास्ट में ऐड करते हैं धनिया के पत्ता। इसे खुशबू अब बहुत अच्छी आ रही है एकदम। तो हम सबको अच्छे से मिला देते हैं बड़े वाले बर्तन में रख के। ये देखिए कद्दू हमारे एकदम खड़े हैं, दाल एकदम पक चुके हैं। और यहाँ थिकनेस आप अपने इच्छा के अनुसार रखिएगा। तो ये देखिए न ज़्यादा पतली है और ना ज़्यादा गाढ़ा है, एकदम मीडियम है। तो मेरे घर में ऐसे ही पसंद है तो मैं ऐसे बनाई, आपको जैसे पसंद है आप अपनी इच्छा के अनुसार पानी ऐड कर लीजिएगा। तो ये देखिए है ना एकदम परफेक्ट सांभर, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोगों को आज का ये वीडियो और आज की ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए रेसिपी के।